लोग एनिमल देखने जू नहीं जाते मूवी होल जाते हैं हम भी गए और हमने इस एनिमल मूवी की कहानी का अंदाजा काफी हद तक लगा लिया था और तुम लोग भी ये बात जानते हैं तुमने मेरे ट्रेलर का रिव्यू देखा था देखा था नहीं देखा देखा सब्स बच पंजे बैटे को वक्त नहीं दे पा रहा है और बैटा बाप के अटेंशन रिकोगेंशन पाने के लिए मरह जा रहा है लेकिन बैटा आधमी कम और वावल्त को ज्यादलगता है और इसी वज़ेसे बाप को इसका कोई भी तरीका पसंद नहीं आता है इसलिए बाप बच्पन से बेटे को डिस्प्लिन सिखाने के चक्र में रूड रहता है अब बेटे की प्यार की भूख और बाप की चिंता बढ़ते चली जाती है साला दोनों को जो चाहिए वो उन्हें मिली नीरा है और इसी बीच में हो जाता है बहुती बड़ा पंगा बाप पे चल जाती है गोलियां वो भी कोई बहुत पुरानी और बड़ी रंजिश के चलते अब बेटे का पापा को लेकर जो जुनून है वो उसके अंदर के ऐसे जानवर को पैदा करता है कि अपने दुश्मन को नस्त नाबूत करने के चक्कर में वो खुद के प्यार खांदान और खुद को लगबख खतम कर देता है अब देखना यह कि बाप का दुश्मन कौन है और क्यूं है उन दोनों बाप बेटे के बीच में दूरियां पहले खतम होंगी कि उन दोनों का रिष्था और यही बढ़िया कहानी का बढ़िया ड्रामा हमें तीन घंटे 20 मिनट के आसपास के टाइम में देखने को मिलता है सिनिमा होल में एनिमल मुवी गंदर मा माशुक demon के लिए इसका खून खराबा और इसका ब्रूटल सेक्स सच में जानवर की तरह करते हैं बही सोरी मैं दो भूली गया था नाम भी तो और यदि मैं कहूं कि animal movie घिनोनी है तो कोई गलत बात नहीं होगी घिनोनी इसलिए भी क्योंकि इस कहानी के अंदर दो dominating aggressive male ऐसे दिखाए हैं जो कि females पर अपने dominance दिखाने के चक्कर में काफी हद तक limits पार कर देते हैं और एक हद तक वो प्यार या दुश्मनी या शोक नहीं लगता फिर वो घिनोना सा भी लगने लग जाता है अंदर से सबको realize होता है कि यार यह ethics के खिलाफ जा रहा है लेकिन उ से कटने वाला एक scene आता है वो देखी नहीं पाई आखे ढखली उन्होंने यस animal movie घिनोनी है एक नहीं कई तरीकों से मुवी के अंदर acting entertainment मसाला ड्रामा सब कुस देखने को मिलता है लेकिन उसके बावज़ित मुवी के अंदर कमिया कमिया नहीं मैं तो कहाँगा कि मुझे शिकायत है बाई पहली शिकायत है कि पूरी animal movie के अंदर बोवी देवल के सिर्फ दो दिन की कहानी है दो दिन के scene से literally कि दूसरा मुवी तीन घंटे 20 मिनट की duration कि जो कि लंबी मुवी और काफी टाइम बाद ऐसी लंबी मुवी आए तो मुझे देखके अच्छा लगा कि यहां लंबी मुवी भी सिनेमा होल में जारी है लोग देख रहे हैं मैं खुश था लेकिन बस जब तक मुझे यह ऐसास न मुवी के बीच बीच में इतने खतरनाक फाइट सिक्वेंस दिखा जिसमें जुन खुन खुराबा बहुत कुछ दिखाए गया लेकि मुवी के क्लामेक्स में आके डारेक्टर ने एक एकसा एक्सपेरिमेंट कर दिया कि हिरो और विलन के relationship को और उनकी fight को उनकी दुश्मनी पी नहीं हुई वैसे एक बात ध्यान रखना कि मुवी के क्रेडिट सुरू होते ही सीट मत छोड़ देना वेट करना जब तक कि पूरी की पूरी स्क्रीन सफेद ना हो जाए तो मेरा फाइनल स्टेट्मेंट फो न्यू रिलीजड एनिमल मुवी और रंबीर कपूर वो यह ह नहीं है बड़ एक फैमिली ड्रामा जिसके अंदर बाप बेटे के बीच का पागलपन दिखाया है अपने बाप के दुश्मनों से बदला लेने के लिए कैसे बेटा एक जानवर बन जाता है एक एनिमल बन जाता है वो देखने को मिलता है फैमिली के साथ गलती से मत चले ज फैन हो बहुत किस्मत से तो भाई साथ आपके लिए जन्नत है तो यदि मैं अपने एक्स्परेंस को रेटिंग्स में बया करना चाहूं तो मैं रेटिंग्स दूँगा 4.4 आउट और 5